हम देखते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में। तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम के पहले हम इसको थोड़ा सा रीड आउट कर लेते हैं कि एक ऐसी बॉडी जिसको आपने इनिशियल डिस्प्लेसमेंट दी इनिशियल डिस्प्लेसमेंट के बाद उसके ऊपर फोर्सेज एक्ट कर रही हैं, उन्होंने उस इनिशियल डिस्प्लेसमेंट को भी क्या हो गया, बढ़ा दिया। Forces acting upon it increases this initial displacement however the small later में भी मतलब जो फोर्सेज हैं वो बहुत बाद में कम भी हो जाएँ तो बॉडी is said to be उसको हम क्या कहते हैं जी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम कहते हैं। इसमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट क्या होता है? देखो ना, हमने स्टेबल इक्विलिब्रियम पढ़ा तो हमने कहा कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे कैसे होता है, इसमें लो होता है। और लाइन ऑफ ग्रेविटी जो है वो कहाँ पे हो रही होती है? एक्सटेंसिव बेस में आ रही होती है, ठीक है? बेस भी ज़्यादा होती है सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी लो होता है। तभी हमने उसको कहा था ना कि ये स्टेबल इक्विलिब्रियम होता है कि क्योंकि सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी लो है बेस भी क्या है एक्सटेंसिव है, काफ़ी ज़्यादा है तो वो स्टेबल है। लेकिन अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी हाई है और बेस भी कम है। अब बेस के कम होने से अनस्टेबिलिटी का क्या ताल्लुक? अनस्टेबिलिटी का ताल्लुक है, ठीक है? आप इसकी एग्जाम्पल लो लेट सपोज़ के कि आप ना आ, किसी बस में खड़े हुए हो, ठीक है? आ, चलो। कोई भी बॉडी है, क्या आप किसी बस में खड़े हो और आपके ये जो फीट हैं वो बहुत साथ में ना जुड़े हुए हैं, मतलब ऐसे है ना, पाँव जोड़ के खड़े हुए हो आप, ठीक है? लेकिन आप अगर इस पोजीशन में खड़े हो ना, आप गिर सकते हो। आप कभी एक्सपेरिमेंट कर लेना, अब चलती बस में ना एक्सपेरिमेंट करना, चोट लग जाएगी। तो आप किसी मतलब जस्ट देखना कि आप पाँव जोड़ के खड़े हो तो इसका क्या होगा, आप गिर सकते हो। वजह क्यों? बेस कम है, बेस इसकी कम है, ठीक है। तो अगर, लेकिन अगर आप पाँव खोलते हो, पाँव खोल के खड़े होते हो तो बेस क्या हो गई, बढ़ गई, बेस बढ़ गई, आपकी स्टेबिलिटी बढ़ गई, आपके गिरने के चांसेस कम है। बेस कम होगी तो गिरने के चांसेस ज़्यादा है, अनस्टेबिलिटी ज़्यादा है। तो यही वजह है कि बेस अगर ज़्यादा होती है तो लेट सपोज आप ये है, ये चीज़ ले लो, हाँ देखो डस्टर, ये डस्टर को अगर मैं, अब इसका बेस वाला एरिया क्या है, ये वाला है, छोटा सा है, मतलब इसको अगर मैं इस तरह से ड्रॉ कर लूँ, ये ये इसकी बेस का एरिया है, ये इतना सा, ठीक है। तो अब ये गिर रहा है, क्यों क्यों गिर रहा है, इसका बेस कम है, बेस इसका कम है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है इसका, ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, और इसको मैंने इस तरह से मूव किया, सेंटर ऑफ ग्रेविटी किस तरफ में आया। अब आप इस बॉडी का सेंटर कहाँ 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 से लोगे, बेसिकली इसका सेंटर क्या होगा, ये होगा। सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी क्या हो गया, हाई हो गया, बेस भी क्या हो गई, कम हो गई, तो बॉडी अनस्टेबल पोजीशन में आ गई है। लेकिन अगर मैं इसकी बेस लेती हूँ, ये ये वाली, ए, ये वाली बेस लेती हूँ मैं, बहुत ही छोटी हो गई, इसको हम थोड़ा सा और लंबा कर लेते हैं, हाँ जी ठीक है, चलो साथ में और जोड़ लेते हैं। अब हमने ड्राइंग थोड़ी करनी है यहाँ पे। इसका बेस मैं ले लेती हूँ, ये बेस ज़्यादा हो गई, सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी क्या है, ये है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी लो हो गया, बेस भी क्या है हमारे पास, एक्सटेंसिव बेस है, तो ये डस्टर क्या है, स्टेबल है, ठीक है। ये हमारे पास स्टेबल इक्विलिब्रियम की एग्जांपल है। लेकिन अगर ये बेस हो जाती है कम, ये वाली बेस होती है, और इसको मैं ये यहाँ पे ले आती हूँ, ये यहाँ बेस कम, सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी क्या है, हाई, तो equilibrium भी क्या होगा? अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होगा। I hope कि इतना खपना, खपने के बाद आपको समझ तो आई गई होगी, यकीनन आ गई होगी। तो सेंटर ग्रेविटी और बेस का बहुत ही कॉन्सेप्ट है, बहुत ही रोल है इक्विलिब्रियम में। तो क्या है जी, बेस अगर हमारे पास स्मॉल है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी हाई है तो अनस्टेबल होगा, लेकिन अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी लो है, बेस ज़्यादा है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। इन्होंने इसकी एग्जांपल दिया टो स्टैंडिंग। आप टो स्टैंडिंग में खड़े होकर देख लो, आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा आपकी बेस बहुत कम है, क्योंकि टो स्टैंडिंग में हमारे पास क्या हो रहा है, सिर्फ आपके अंगूठे जो हैं वो ज़मीन को लग रहे हैं, ग्रेट टो जो है वो सिर्फ ज़मीन को लग रहा है, और आप अंगूठों पे अगर खड़े होते हो टो स्टैंडिंग में तो ऑब्वियसली आप गिरोगे। क्यों नहीं गिरोगे? आपकी बेस ही इतनी है सिर्फ ये वाली, ठीक है, आपकी बेस सिर्फ यही है, यही पॉइंट है। लेकिन अगर आप अपनी आ, मतलब नॉर्मल स्टैंडिंग में आप फुट पे खड़े हुए हुए हो, ठीक है, ये आप इस तरह से अगर हमारे पास फुट है, ये बहुत ही फजूल फुट है बहरहाल, अगर आप फुट पे खड़े हुए हो तो ये बेस का एरिया बढ़ गया ना आपका, ठीक है, बेस एरिया बढ़ गया तो क्या होगा, आम, इसका जो है स्टेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। लेकिन अगर आप सिर्फ यही इन्हीं फुट टो स्टैंडिंग पे खड़े हुए तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में जाओगे, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टाइप जो क्या है, न्यूट्रल इक्विलिब्रियम।